तो आज हम Microsoft Word में सीख रहे हैं Sheps के बारे में तो Sheps क्या होते हैं इसको थोड़ा सा डिसकस करेंगे यहां से हम लेते हैं इसको Center में तो जिस तरह हम Text पर काम कर रहे होते हैं वैसे हमें Microsoft में Illustrations की ज़रुत पड़ती है अब Illustrations क्या होती है यह मतलब किसी चीज को भी आपने कोई शकल बनाके समझाने को आप Illustration कहते हैं उसको हम Shape के जरीए कर सकते हैं Shape बनाने के लिए आपको Insert में जाना पड़ेगा यहां पर क्लिक करना पड़ेगा Shape के उपर और Shape पर क्लिक करके आप यहां पर दीखेंगे तो यह Different किसम के Shape आपको यहां पर नजाराने लग जाएगे अब इस Shape में से जो भी आपको Shape समझ में आ रहा है आप उसमें क्लिक करेंगे और उसको Draw कर देंगे ठीक है और Shape बन जाएगा Shape के दो हिससे होते हैं एक होता है इसका Inner Part जिसको हम कहते हैं Fill एक होता है इसका Outer Part जिसको हम कहते हैं Outline ठीक है यह Shape के Outline है और यह Shape का अंदर वाला इससा है इसको हम Fill कहते है पर रहाल कोई भी Shape आप बनाने जा रहे हैं उस Shape के आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको दो-चार चीज़ें और अच्छी सीखने को मिलेंगी हर Category का आपको नाम यहाँ दिखाई देगा ठीक है और यहाँ पर हर Shape आपको दिखाई दे रहा है तो जो भी Shape आप क्लिक करेंगे उस Shape पर क्लिक करके यहाँ से आप इसको ऐसे कर सकते है आप इस Shape में आप क्लोर बगर जो प्लों चाहें चाहें खर औहाँ यहाँ से कर सकते हैं लेकिन आप जो प्लोर फिल करने की बाद Çağ कर रहा हूँ यह आपको Shape प्लिक करनी के बदद एक Shape का ऐर माट का टैब नजर आएग Hmmm लेकिन यह कब नजर आएगा जब आप शेप पर क्लिक करेंगे हाँ अगर आप शेप पर क्लिक नहीं करेंगे तो यह टेप भी नजर नहीं आएगा क्लिक करेंगे फिर नजर आएगा फिर उस पर जाएगे और यहाँ पर शेप स्टाइल्स पर क्लिक करेंगे जैसे part shape के style पर click करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ से आपको different किसम के जो है यह styles आपको यहाँ पर नज़र आ रहे हैं और इस तरीके से आप इनको use कर सकते हैं ठीक है click करेंगे यह shape इस पर apply होगे click करेंगे यह देखें shape पर यह style apply होगे अब यह तो वो style होगा जो बने बनाए थे आप अगर अपनी मर्जी का को style देना चाह रहे हैं तो कैसे देंगे shape fill पर जाएंगे और यहाँ से आप अपनी मर्जी का कोई भी solid color इसमें भर सकते हैं इस तरह इस पर click करेंगे shape fill में जाएंगे आउटलाइन के color को कैसे चेंज करेंगे यहाँ से आप shape outline पर जाएंगे और यहाँ क्लिक करके outline के color को भी यहाँ से change कर सकते हैं अब जो outline के color उसको जो भी चाहें आप change करेंगे यहाँ से change हो जाएगा तो इस तरह फिर outline के style को आप उसके नीचे जाके weight के अंदर से उसको ज्यादा मोटा भी कर सकते हैं और यहाँ से पतला भी कर सकते हैं ठीक है outline के बाद आपके पास handle option है sketch का तो यहाँ पर आप different किसम के sketches हैं लेकिन उससे बहतर आप dashes और style में जाके यहाँ पर different किसम के style दे सकते हैं कर देते हैं और यहाँ से यह effect खतम कर देते हैं glue का effect भी खतम कर देंगे ठीक है अब उसके बाद outlines में आजाए यहाँ पर आप देखें आप style की outline change करके देखें dotted outline डालके देखें इसको थोड़ा सथ outline को यहाँ से thick करके देखें इसके outline का style है वो change नहीं हो पा रहा है I think मैंने इसके कोई effect दे दिया थे इस वजा से पहले हम एक नया shape बना के देखें दुबारा से shape outline में जाते है यह देखें इसके उपर style change हो गया उसमें किसी effect की वज़ा से change नहीं हो पा रहा था यहां से इसके color भी change कर सकते हैं दुबारा से आपको outline जो है वही वाली चाहिए जो हमने इस पर apply की है यह देखें normal outline हो गई अब इस outline का color को भी हम यहां से no outline color करके यहां से खतम कर सकते हैं ठीक है अगर no outline कर देंगे और no fill कर देंगे तो shape वजूद ही नहीं रहेगा लेकिन shape फिर भी रहेगा अब ऐसी सूरत में shape को कहां से हम हटा दिया मुझे क्या पता shape है या नहीं ऐसी सूरत में आप home tab में जाएंगे और यहां से selection में जाएंगे और select में जाने के बाद यहां से selection parameter by 클릭 करेव और यहां पर देखेंगे जितने shape के बना रहेखें वो आपको दिख रहे हैं देखें इस पर क्लिक करें यह कौन सा shape है? यह वहीной shape है जो भी visible नहीं हो रहे है पिर आप दुबारा से select करके यहां से इसके अंदर कोई भी colors वगरा, fill कर सकते हैं या इसको कोई भी outline दे सकते हैं या फिर अंदर से no fill भी कर सकते हैं, ठीक है? समझ में आ गई याँ तो यह चीज आप यहां से कर सकते हैं यहां पर एक अच्छा उपशन यह ह enqu OUT किए फिल्म आप यहां से shape को किसी को bhi invisible कर सकते हैं और visible भी कर सकते हैं hidden hidden behind भी यहां से कर सकते हैं अच्छा अब ये भी चीज हो गई आपको समझ में आ गई, अब शेप को हम दीगर टेक्स के साथ कैसे अडजेस्ट करेंगे, अब इसको देखने है ज़रा, ठीक है, तो अभी हम यहाँ पर आए, यहाँ पर हमने कुछ टेक्स्ट ले लिए, ठीक है, तो यह हमारे पास कुछ टेक्स्ट आ गया, इंसर्ट शेप और यहाँ से हमने, यह शेप, अब इस शेप को इस टेक्स के साथ कैसे अड़ेस्ट करेंगे, जिसी शेप आप बनाएंगे, तो उसके साइड में एक नशाना जाएगे, विए नками रिलेट करेंगा, इसके रimat टेक्स है, इसका आप क्लिक करेंगे, चाले करने के वद आप देखेंगे, आप टेक्स के उपर नीचे अड़ेस्ट करना चाहते हैं, तो यह देखें, आप उसको उसके साथ एड़ से एड़ेस्ट कर सकते हैं, मैंना खैद है यह दाद भेटा लेंगे यह टेक्स के साथ खुजी एड़ेस्ट होगी इस तरह आपने इसमें शेफ फिल्म में इसमें कलर दिया था इसमें पिक्चर भी एड़ कर सकते हैं, आप नीचे आएंगे तो यहां एक option नजर आएगा picture का, click करेंगे और यहां से आप picture चार जगां से ले सकते हैं, from icons, online pictures, stock images, यह तीन हो option आप use करने के लिए आपको internet का सहारा लेना पड़ेगा, लेकिन अगर आपने computer में से कोई picture लेना चाहते हैं, तो from file पे click करें, और फिर जहां आपके computer में pictures रखी यहां से add हो जाएगी, सही? समझ में आगी ही बन? इस तरह से आप shapes बना के उनके अंदर color change सकते हैं, उनके outline change कर सकते हैं, उनको text के साथ add कर सकते हैं, और यह सारी चीज़ें आप easily कर सकते हैं, यहां पर एक star का option है, तो यहां से आप star बना ले, और star बनाने के बाद इसको star क यहां रख दें, और यहां से click करके wrap text से उसके साथ set कर दें, और इसमें भी कर कोई picture लगा नहीं, तो picture लगा दें, आप picture लगा दें, इसमें भी हर shape में लग जाएगी, same method से, अब यहां पर click करके, अगर आपको लगता है कि यह picture जो मैं इसके लिए suitable नहीं है, for example, जो picture लग आपको लगता है suitable नहीं है, तो आप इसको दुबारा सी हां से जाके no-fill करें कि तो खाली हो जाएगा, color देंगे तो इसके पर अड़ेस्ट हो जाएगा, तो इस पिक्चर लगा नीचे गर सकते हैं, जैसे इसका चेरा नजर नहीं हादा पर इस पिक्चर शेप पर खुदी करेंगे, आप शेप को चेंज कर सकते हैं, शेप को यसे लंबा कर लें, चोटा कर लें, ये चीज़ आप कर सकते हैं, हर शेप की width को आप इस तरह से control कर सकते हैं, height को आप इस तरह से control कर सकते हैं, इस हमल को हम कहते हैं resizing of shape, आप शेप को diagonally भी resize कर सकते हैं, कम जादा कर सकत इस तरीके से ये चीज़े तो आप कर सकते हैं, बाकि पिक्चर ये नीचे आजाए, उपर आजाए, वो ऐसा नहीं हो सकेगा, वो शेप के अंदर पिक्चर फिक्स हुजाती ही जाके, अब जैसे इसमें हम कोई पिक्चर लगा रहे हैं, तो वो इसके हिसाब से ही से चीज़ करते हैं, शेप में बैसे ये शेप है, इसको में किसी और शेप से चेंज करना चाहरा हूँ, तो तो देखें, यहाँ पर यह पर